जय हैं और वेलकम तो टेंथ लेक्शर आप दी जोगरिफिकल सीरीज इन थर्टी देशी एपिएफ क्राइस कोड़ लॉट्स अपने एक्जाम से रेलेट करें तो आप जो भी प्रेशर आप अंटर्गो कर रहे हैं इसी थौट के साथ हम लेक्चर प्रोसीड के तरह है थोड़ा सा फैक्शुल है लेकिन आप इसको ध्यान रखेंगे एक्जाम व्यूपॉइंट से एक लिस्ट वन और टू क्वेशन कुट भी प्रोसीड प्रोसीड पहला टॉपिक है वह स्ट्रक्चर आप दी अर्थ है जो इंटीर है वह कॉंसेंट्रिक लेयर में बना और आप इसको इस डाइग्राम को देखिए इस डाइग्राम को आप देखिए देखिए जो डेप्थ है एर्थ के इंटीर का अरॉंड 6400 किलोमेटर है आप इसको ध्यान रखेंगे क्लासिफिकेशन आप याद रखेंगे कि जिरो से 100 किलोमेटर जो पहला जो थेक है डाट इस काल दी क्रस्ट और लिटास्वेर है वो क्रस्ट अपर मोस्ट सॉलिड मैंटल का पार्ट को हम लिटास्वेर बोलते हैं जिरो से 400 किलोमेटर के बीच में जो सॉफ्ट और सॉफ्ट को आपको याद रखना है कि को क्रस्ट और मैंटल की वीच में एक डिसकॉंटिन्योटी होती है दैट इस रदी सकॉल दी महागानी दिसको महा रवक डिसकांटिन्यूटी सिमिलर्ली बहुंच गोने तो दिटेट इस गते इडिस्कांटिनिव पर ते जोल्ट इसका डप जंदी इने इनाचर पर किलोमेटर अप्टु नप्तु लुट्ञूपर अप्टू रूपट्ट अप्टू देप्ट आफंड प्रेशर वाइल एनर कोर इस इन सॉलिड यह दो प्रेशर डॉमिनेट्स ओवर दर टेंपरेचर इस तरह पॉइंट्स आपको मिल जाएंगे मैं आपको डाइग्राम में अच्छे से क्लारिफिकेशन के लिए बता रहा हूं नेक्स्ट प्रोसीड करते हैं देखते हैं पॉइंट्स रेसोसियेटेड विद इस देखे सबसे पहला है क्रस्ट तो आप ध्यान रखेंगे कि नॉर्मिली जो इसका थिकने से 30-50 किलामेटर है होशन एक क्रस्ट जो है वो थेनर होता है दाट इस 5-30 किलामेटर एंड कॉंटिनेंटल एरियास में जो क्रस्ट का थिकनेस है दाट इस 50-70 किलामेटर में देंजिटी 2.7 ग्राम पर सेंटीमेटर सेंटीमेटर क्यूब कि एक और आपको याद रखना है कि इट वांस दी 5-10 परसेंट अफ दी अर्ट वालियूम मौवर इविक डिसकॉंटिनेटी मैंने आपको बता दिया नेक्स्ट इस मैंटल मैंटल एक्टेंट अप्टू देटाव 2900 किलामेटर क्रस्ट ना परमुस्ट पाट अप दे मैंट चल का दिल्स वे देट एंड़ेट अंडर्ट तो फुएंड टूवर मैंटल एक्सट अट एकस्टेंट बेयॉंट इस इंटिस सॉलिड इस्टेट मैंने आपको बताया कि जो एक सुनस फेर वह मॉल्टन होता है उसके निचे सॉलिड इस्टेट है नेक्स एम मूव करते हैं इतन फरूंट सराउंड एटी टीरी परेंट अव इंसी आभ यादर रखेंगे बीटेंट तो एड़ गडिया रखेंगे टो पांद औरेंगैंट 2.9 1.3 किलमेटर था फिर फेजिट्व पर फिक पर फिर लो गलार इंतुटर फोल्मिटर विलियू फुर्टर को न कुलमेटर 6400 किलोमेटर सिक्स्टीब परसेंट ऑफ दी एर्थ वॉल्यूमित अकाउंट्स फॉर एकलाइन आरन आउटर कोर इस लिक्विड वाइलिनर कोरी सॉले डिस्क गुटनबग डिसकॉंट इसको बता दिया को और मैंटल की बीच में नेक्स्ट आप दियान दकेंगे कॉपोजिशन अफ आउड्स इसको आप याद कर लेंगे क्योंकि कई बार कई बार क्वेस्टन जो है वह एसेंडिग को अटेंग्डर में करके आ जाता है या आप से पूछ लेता है कि मेस्ट या फिर अलेमेंट का नाम के पूछ लेता है कि वेच देविच विच फॉलविघ कर रहे हैं sources of the information of the earth's interior पहला है direct sources direct sources मतलब direct evidence बताते हैं example ocean drilling या mining या volcanic corruption जो होते हैं वो अब गए direct sources बताते हैं कि इस टाइब का structure किस टाइब के rocks पाएगे हैं नेक्स्ट किस टाइब का structure है इस इन डिर्ट सोर्सें में आप याद रखेंगे कि जो हम properties करते हैं matter का that is the indirect source then next is meteors next is gravity anomaly हमने देखा कि crust का अलग density है rock mantle का लग है तो वह जो वह जो जो हम indirect sources जैसे कि जो जो सिसमों ग्राप पड़ते हैं तो उससे में पता चलता है कि density difference आ रहा है तो उससे में पता लगाते हैं कि obviously the material that is going your state of state of state of state of inner part of the earth interior है वो चेंज हो रहा है तो gravity and Emily helps gives the information about distribution of mass of material next is magnetic survey magnetic survey gives information about magnetic material next is seismic activity important source about interior of the earth next is motion of the earth तो कि motion motion of the earth में सबसे पहला टॉपिक है rotation of the earth you need to remember that earth rotate on its own axis from west to east direction west to east direction day and night day and night occurrence for phenomena happens due to the rotation of the earth next is circle of elimination जो divide करता है earth को day and night के बीच में on the globe is known as the circle of elimination next is orbital plane very important देखे इसको आप अच्छे से समझे और्बिटल प्लें को कि इस डाइग्राम से समझे देखे इस डाइग्राम में आप देखेगा कि north pole north pole जो है that is inclined towards the 23and half degree from the normal from the ever similarly orbital plane और नॉर्मल के बीच में जो आंगल बन जाएगा that is 66 and half degree that is 66 and half degree देखे और्बिटल प्लें लों प्लें को की बात कर रहे हैं जिस और बिट में एर्ट जो है वो रिवाल्व करता है तो और बिटल प्लेंसे जो नॉर्मल का एंगल जो बन रहा है that is 66 and half degree तो दिस तो आप इसमें ध्यान लखेंगे कि अर्ज का रोटेशनल आंगल जो है वो 23 and half degree with normal बनाता है and it makes 66 and half degree with the orbital plane आई होप इस अप एक्लियर होगा डियाग्राम से और बिटल प्लेंवरी इंपोर्टेंट है इसको याद रखेंगे revolution of the earth कि revolution जो है वो motion of earth around the sun in an elliptical orbit इसको motion बोलते हैं it takes around nearly one year that is 65 365 one and half days और एक day one and one by four जो है वो मेल करके 4 साल में एक डे एक्स्टा बनता है and that that extra day this year में आता है that February 29 से हम उसको नाम दे करके compensate करते हैं and that year is known as the leap year वह एक important point आप याद रखेंगे revolution leads to change in the season next is summer solstice देखें आप यहां पर समझें कि देखें next summer solstice में क्या होता है कि equatorial orbit में जब सन जब रिवाल्फ करता है तो ऐसे position में आता है एक ऐसे position में आता है जहां पर ट्रापिक अफ कैंसर पर ट्राफिक अफ कैंसर पर डारेक्ट संडेश का डारेक्ट संडेश का फॉल होता है एक यह लिए लॉंगर दैन दीन अब पाहर। सिमिलर्ली उप्सित होता है विंटर में क्योंकि वहां प्रॉपी संड्रेश जो है वह कम होता है तो ऑविस्ली नाइट्स ओर longer than the days और इस और यह जो सिस्टम फर्मेशन होता है इसको हम समर सॉलिस्टेस बोलते हैं जून ट्वेंटी ट्वेंटी से 22 के बीच में समर सॉलिस्टेस होता है इमी एक्जाक्ली ऑपोजिट सिच्वेशन होता है देसमर 21st 22nd में वे सदर हमेस्वेर संब्सक्राइब इसमर समर सीजन अनधर हमेस्वेर हिस वेंटर सीजन वे चुशन एक्विनॉक्स सिच्वेशन है वन संब्सक्राइब डिरेकली ऑन देक्वेटर और इस इकल दिस्ट्रिबिशन ऑफ देन नाइट तो जो समर 22nd में होता है उसको हम और मॉट्मनल देसे एक्व 21st आभ याद रखेंगे अंधि नर्दन हमिस्वेर वन देसं फोल डिर्कली अंधर ट्रॉपिक अफ चैंसर अजर इस एरिए सीजिए रिए रिचीफ देसें अन देसें लागे तूट इस नॉन अधिस पर लेंगे नेक्ट इस विंट यून प्रॉट इस विंट पर लेंगे देर्वर इस समर इंजदन और विंटर इन नदन अधिस निट एए इस विंटर इस पोजिशन अफ इस विंटर इस पोजिशन आफ इस विंटर सॉल स्टेस्ट नेक्स इस एक्विनोक्स थी मैने आपको बता दिया 21st and 23rd को डिर्क संडेस फॉल होता है एक्वेटर पे और य नेक्स पॉइंट इस रोटेशन कॉजिशन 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 नेक्स्ट नेक्स्ट हमारा है लाटिट्यूड और लॉंगिट्यूड देखिए आप टेक्निकल टर्म में इसको याद रखेंगे कि आंगुलर दिस्टेंस अफे प्लेस नॉर्थ और सौथ ऑफ एक्वेट इस दी लाटिट्यूड और डिस्टेंस ऑफ प्लेस इस्ट और वेस्ट ऑफ दी ग्रीन ग्रीन विच मेरेडियन ग्रीन इस लॉंगिट्यूड देशी भासम में आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि जो हरिजंटल लाइन होता है और जो वर्टिकल लाइन होता है अलांग देखरी इस फ्रम इक्वेटर दो फोल्स लेकिन अल्ड लाटिटूड अल्ड लाउंगिट्विट्स इक्वल इंपोड़न डिफरेंस अभी आत रखेंगे तक इसमें आपको कुछ द्यान रखना है जेरो डिग्री लाटिटूट को हम एक्वेटर बोलते हैं नेक्स्ट ट् ठेकर चीव डिए आगर इंट्सक्राइस आंग狗 बोलते हैं तो अच्छिक वजखनी यहां से पूछे जाते हैं कि अगर aquest करेंगे तो वहां पर क्या होगा तो आप बहुत अच्छी से इसको समझे पहला पॉइंट याद रखना है कि जिरो मेरेडियन जो की पास करता है रोयल अस्टोनॉमिकल ऑब्जर्वेट्री और ग्रीन विच नियरनल लंडन इसकाल ती ग्रीन विच प्राइम मेरेडियन नेक्स्ट पॉइंट आपको याद रखना है कि जैसे अर्ट जो है सवाल पूछेगा कि अगर इंडिया का लोकल टाइम तो ग्रीन विच मेरेडियम में या फिर और कोई प्लेस में जिसका डिग्री वो मेंशन कर देगा इस्ट या वेस्ट में वहां पे कितना हो रहा है तो आप इसको कैलकुलेट कैसे करेंगे सबसे पहले तो आपको यह जिस भी लोकेशन का टाइम लोकल टाइम दे रखा हो गा उसका अपको इस पेसिफाई कर देगाए कि वह इस टिग्री वह इतने लोकेटड है फर एक्जांपल इंडिया जो है हमारा that is having the Indian standard time वो 82.5 degrees है और Greenwich Meridian जो है वो 0 degree से है तो देखिए हर एक डिग्री पे 4 मिनिट हो रहा है तो आप वैसे calculate करेंगे कि Greenwich Meridian से इंडिया का distance कितना है तो that is 82.5 degree 82.5 degree और 82.5 degree अगर एक डिग्री में 4 मिनिट का difference आ रहा है तो 82.5 degree में कितने मिनिट का difference आएगा वो उसको calculate कर लेंगे calculate करने के बाद आपको ये ध्यान रखना है कि अब हमें East move करना है या West move करना है तो अगर हमें East की तरफ move करना है तो आप जो है Greenwich Meridian से East के तरफ है लेकिन हम से इंडिया का time दे करके पूछा जा रहा है कि Greenwich Meridian में क्या time होगा तो obviously हम लोग East के तरफ हैं तो हम लोग Greenwich Meridian से extra time आगे के time में होगे तो इस case में हम जो है बारा घंटे बारा बजे से साधे पांच घंटे कम करेंगे क्योंकि जब आप इसको calculate करेंगे एटी तूए औन हाफ दिग्री इन्टू फोर मिनेट तो वह अरौण साधे पांच घंटे के आसपास आएगा तो आप इसमें साधे बारा बजे लोकल टाइम में साधे पांच घंटा कम कर देंगे तो आप एक दो क्वेस्ट कर लें अब इसको अच्छे से समझे नाशनल डेट लाइन है वह वह एक दिन का लॉस होता है आपको कि अब इंटर्नाशनल डेट लाइन को इस से वेस्ट 지를 क्रोस कर रहे हैं इसका मतलब है कि आप जो है अक्षेल में ला नहीं आप इस्टीन हमिस्फेर में इईंटर करते य हैं आप एक दिन का लॉस होता है आको क्योंकि इस से विट रिस्पेक्ट टाइम तो इतना थ्यान रखें कि इस्ट को अगर आप क्रॉस करते हैं फ्रॉम इस्ट टू वेस्ट और इस्ट जो है वो इंटरनाशनल डेट लाइन के रिस्पेक्ट की बात कर रहे हैं जो भी आप ग्लोब में देखेगा उसके राइट साइड होगा रहां फ़ी करते लॆ डाकल समस्ट होगा तो आप अगर इंटरनाशनल डेटलाइन को यह सधेवान सी तरफ ट्रफ ट्रplant वेश Can half hour ahead of the meridian green which meridian next next concept daylight saving time daylight is by which all clocks all clocks in the places like North America and Europe are moved forward by an hour during summer month and brought back during the winters to utilize long-lasting sunlight in the summer and save energy देखिए आप इसको चैसे समझे कि जो समर समर सीजन में North America और यॉरोप में क्या होता है वहाँ पर स्लिए जढ़ा ज्यादा ज़्यादा तक आते हैं तो उसको यूटिलाइज करने के लिए क्या करते हैं इस नौर्थ